बात जेमेम के स्थापना दिवस की तो धन्माद में जेमेम का 44वा स्थापना दिवस मनाए गया जिसमें शीमू सुरेन समेट पार्टी के कई बड़े नेता मौचूद रहे गुल्फर ग्राउंड में हुए स्थापना दिवस समाहरों में हेमन सुरेन ने जमीन अधिकरहन स्मार्ट सची समेथ तमाम मुद्दों को लेकर केंद्र की नीतियों पर कई सवाल खड़े किये स्थापना दिवस समाहरों पर हेवन सुरेन से खास बाचीत की जी मीडिया समवादाता अनीश महताने इस वक्त हमाई साथ मौझूद है निदापरतिपाक छेवन सुरेन हम सीरे निवी पर सलते हैं हेवन जी आज आपने कहा कि स्थानियता के मुद्धे पर सरकार और सीयम सुबह कुछ और बोलते हैं शाम में कुछ और बोलते हैं जबकि दूसरी तरफ सीयम ये कहते हैं कि आप लोग कमरे के अंदर कुछ कहते हैं बाहर कुछ कहते हैं तो सच कौन बोल रहा है अब तो यह तो आप खुजी देख रहे हैं कि मंतरी जी क्या क्या बयान देते हैं दुमका में बोलते हैं कहीं कुछ और धनबाद में बोलते हैं कुछ और हैं कहीं और कुछ बात बोलते हैं इसा तरह तरह के अलग अलग बाते हैं और यह काम करना है सरकार को हमें तो नहीं करन और उस विशाय पर अमल करना सरकार का दूसरा एहम सवल आपने जो उठाया ये है कि मजदूर करनेता सियम अपने आपको कहलाते हैं और मजदूर विरोधी नितिया बना रहे हैं और इसमें अपने एक लाइन और जो रहा है कि सदन से लेका सडक तक विरोध होगा जुरत पड़ी तो चक्का जाम भी किया जाएगा निस्तित रूप से जारखन में बहुत बड़े पहमाने पर लोग मजदूरी में निर्वर करते हैं और इस तरीके से पूरू में सदन में मजदूर विरोधी कानून को लागुक किया गया है एक तरफ केंदर सरकार इसको बिनाई करती है और वो दस जो कानून का प्रावधान है जो अब इन लोगों ने कानून बनाया है उस कानून के विप्रेद जो पूरू में चली आ रही है उसके ताहर कि वो चल रही है और ये उसको छोड़ करके ये और मतलब अधिक मजदूरों का सोचन कैसे हो ऐसे कानून बना रहे है या ऐसे कैसे चल सकता एक साथ दो निति तो नहीं चल सकते तो बजट सत्र में विरोध होगा अच्छा का था आप देखें बजट सत्र के रंडिती बनेगी और बहुत विसूज हो गया है अब इनके साथ क्या अब इनका दिरे दिरे घड़ा भड़ रहा है पापका ये पाप बहुत जल्दी फूटेगा चली ये थे निता प्रसिपक शेमन सुरें जिनका साफ कहना है कि आने वाले दिनों में विरोध जो है वो और तल्क होंगे और तोवर धामूमों के और ज़्यादा सकत काया परसन बिशाल के साथ मनीश मैता जी लीडिया दुमका